हेलो मैं दिर स्टूदेंट्स वेलकम टो गेट अकेडमी कॉमबेट का चौथा सवाल हमारे पास मैट्रिक्स हमें लिया है लीनेर लेजब्रा का बेसिक कोश्चन लिया है कोश्चन बड़ा ही आसान और सिंपल सा था कोश्चन जो बोड पे लिखा हो यह सॉलेशन स्टाट हो चुगा और यह था कॉमबेट नमबर फूर तो यह रहा हमारे पास कॉश्चन A is a square matrix of order 3 बहुत सारे लोगों ने comment किया सही भी comment किया तो यहाँ पर order मारे पास 3 का एक matrix दिया हुआ है इसका मतलब A3 cross 3 का एक matrix है आराम समझते है A3 cross 3 का मरे पास matrix है ठीक है? और बोल रहा है non zero diagonal elements है इसका मतलब यह कि बाकी 0 हो या ना हो यह तो confirm है कि यहाँ पर non zero है यहाँ पर non zero है और यहाँ पर non zero है बाकी का पता नहीं बाकी भी हो सकता है 0 या non zero ठीक है? बट यह confirm non zero है यह ABC जो हमारे पास दिया हुआ है यह हमार पास कैसा element है non zero मतलब minus हो सकता है plus हो सकता बड़ zero नहीं हो सकता all भी लगा दिया मतलब सारे के सारे ठीक है आगे कहनी क्या if rank of a power 3 is zero ठीक है if rank of a power 3 is zero a power 3 का rank zero दिया हो तो सबसे पहले rank के बारे में हलका सापको idea रहना चाहिए कि rank जो है वो zero कब होता है basic पता ही होता है हम सबको तो रहाद रखेगा rank zero कब होता है जब भी किसी भी matrix में चाहिए वो कितने ही कितने cross का हो चाहिए one cross one का हो चाहिए 100 cross hundred का हो या n cross n का हो किसी भी matrix का rank note कर सकते आप किसी भी matrix का rank तभी zero होगा केवल if and only if all the elements are zero that means null matrix तो किसका rank zero होता है हमारे पास नल मैट्रीक suitable होता है clear इस आपके पास अत्分 को गीवन है और 0 हमारे पास एडिर रिज्ट प्रिवड इस has provided to be huyah only तो यह गीवन है और e power 3 का rank 0 है इसका मतलब क्या हो रहा है इसका मतलब यह हो रहा है कि a power 3 आपके पास जो matrix हमारे पास है वो कैसा matrix है एक 3 cross 3 का matrix तो होगा ही बट सारे elements क्या होने चीह आपके पास शुन्य 0 समाप्त तब ही इसका rank क्या बोलोगे आप जीरो है, clear, तो इसका rank 0 तब होगा, जब सारे के सारे element 0 है, तो basic हमने यहां से लिया, आप समझेगा, अब यहां पर यार बात कर रहा है, a power t की, बतब a transpose की बात कर रहा है, तो a transpose को मैं a से cube से कैसे रिलेट करो, उसके rank से कैसे रिलेट करो होती है, तो possibility हमको दिखने रही है, clear, a power 3 का भया, अगर rank 0 है, तो a transpose का rank 0 होगा, ऐसा ज़रूरी थोड़ी है, और वैसे भी, बोला हुआ है कि a में, a में, जो diagonal elements हमारे पास है, जहां से समझेगा, a में, जो diagonal हमारे पास है, element वो non 0 है, और क्या transpose लेने से diagonal बडलता है क्या, नई बडलता, transpose लेने से diagonal में चेंज होने वाला है क्या नहीं होने वाला भाई, transpose में, diagonal में CHANGE नहीं होने वाला, for example, अगर बात करने का मतलाब क्या सब्सक्राइब लिखा हुआ 134792 और 1-17 अगर आप इसका ट्रांपोज ले रहे हो तो ट्रांसपोज से से क्या परिवरता नहीं देखें तो ट्रांस्पोर्स से क्या बदल रहे हैं से 134 यहां पर आ जाका 134 यह नाइन टू यहां गया लो 792 और 1-171-17 क्लियर क्या हमारा डाइगोनल में कोई चेंज आया है हमको दिख रहा त्यान से देखें डाइगोनल में कोई चेंज यह देखें डाइगोनल में कोई चेंज नहीं आया 197 197 diagonal है तो इसका मतलब यह हो रहा है कि अगर मैं relate कर पाऊं A cube को A cube का rank को 0 जो लिखा हुआ है उस A cube के rank का 0 होना अगर A से कुछ relate हो पाएगा तो A transpose relate हो गया दिक्कत वाली बात नहीं है अगर A कोई matrix है ठीक है जिसमें A का power 3 जो है वो 0 हो चुका है यहां समझेगा यह definition है nil potent matrix की किस matrix की definition है यह nil potent matrix तो यहां से यह proof होगा यहां से यह पता चला यहां से समझ आया कि A कैसा matrix है भाई आपका nil potent matrix है कैसा matrix है यह nil potent अब nil potent matrix के बारे में अगर आपको basic idea है तो आप इसका answer लिख चुगे होंगे और अगर nil potent matrix का basic idea नहीं है तो ध्यान से समझेगा nil potent matrix एक ऐसा matrix जिसमें मैं power कुछ कर रहा हूँ तो वो 0 हो जाता है यह होता है इसका nil potency का index अगर यह 0 हो गया ठीक है वैसे दिख रहा rank अगर क्यूब का 0 है इसका मतलब A क्यूब का पक्का पक्का value क्या हमारे पास है यह null matrix है 0 matrix null matrix मैंने आपके लिखा हुआ है null matrix है इसका मतलब यह हुआ अगर A क्यूब null matrix है तो A कैसा matrix होगा निल potent matrix अब निल potent matrix की definition के हिसाब से क्या होता है निल potent matrix का eigen value जो है वो 0 0 होता है निल potent matrix का determinant जो है वो भी 0 होता है इसका मतलब यह हो रहा है कि यहाँ पे अगर A transpose के eigen value की बात किया देखो layer rank के बाद रिलेट कर रहा है भ transpose के eigen value की बात किया गया है तो आप सीधे बोल सकते हो कि जो इसका trace होने वाला है if A is a nil potent matrix if A is a nil potent matrix then trace is equal to leading diagonal element का sum sum of sum of leading diagonal element that means sum of eigen value जो पूछा है हमको sum of eigen value अगर nil potent matrix की बात चल रही है तो उसका trace होता है 0 तो sum of eigen value of A बोलू चाहे A transpose बोलू क्या diagonal में परिवरतन आएगा क्या नई A का जो trace होगा वो A transpose का भी trace होगा that means अगर A का जो eigen value आने वाला है और उसका जो sum होने वाला है sum of eigen value of A जो आएगा वो A transpose के बराबर nil potent matrix का eigen value का sum या nil potent matrix का trace या nil potent matrix की eigen values या nil potent eigen nil potent matrix का determinant ये सारी की सारी value क्या होती है शुन्य तो A transpose की भी eigen value का sum क्या होने है वाला भी या 0 शुन्य तो ये बहुत ही layered question था इस question में मैंने try किया कि आपको कुछ कुछ concept भी बात करूँ rank के बारे में थोड़ी सी बात की जाए nil potent matrix के बारे में बात की जाए फिर उसको relate किया जाए eigen value से तो ये 3 layered question हमारे पास था तो ऐसी question के साथ मैं आता रहूँगा combat number 5 मिलते हैं बहुत जल्द thank you so much